पाटन जिले के संक्रेश्वर तालुका में दो करोण 57 लाग रुपे की अनुमानित लागत से बनने वाले बस स्टेशन का उदगाटन आज परिवन राजी मंत्री हर्श साध भी करेंगे इसके अलावा शंक्रेश्वर के लोगों की सुविधा बढ़ाने के लिए मंत्री द्वारा कुल 15 नई बसे भी शुरू की गई नव निर्मित संक्रेश्वर बस स्टेशन 19 सुविधाओं से सोचजित होगा कुल 4,460 वर्ग मीटर भूमी शेत्र में बनने वाले इस बस स्टेशन के अनुमानित लागत दो करोन 57 लाग होगी इस बस स्टेशन पर कुल 7 प्लेटफॉर्म होगे नव निर्मित बस स्टेशन में यात्री, प्रतिक्षाले, नियंत्रण कक्ष, जल कक्ष, महिला विश्राम कक्ष, विकलांग सुविधा के साथ 144 सा हेतिन नवीन सुविधाएं होगी कारकरम में परिवन और ग्रे राज्य मंत्री, राज्य मंत्री हर्ष संगवी, पूरु कैबिनेट मंत्री दिलीब जी इठाकुर, जिला प्रशाशन और पुलिस के उच्च अधिकारी महजूद रहे दिनेश की संकरेश्वर से रिपोर्ट